खतरनाक CORONAVIRUS अब देश की राजधानी दिल्ली में भी पहुंच गया है। राजधानी दिल्ली में CORONAVIRUS का पहला मामला सामने आया है। इसके अलावा एक नया मामला तेलंगाना में भी सामने आया है। बताया गया कि दिल्ली में जिस मरीज को कोरोना से पीड़ित बताया गया है वो ITALY से आया था। दूसरा शख्स दुबई से आया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से बताया गया कि नए मामले सामने आने के बाद मरीजों पर बारीकी से नजर रखी जा रही है। इस इमरजेंसी सिचुएशन में जब हर तरफ लोग इस इंफेक्शन की वजह से डरे हुए हैं, दहशत में हैं, उसे देखते हुए अब WHO ने एक पब्लिक एडवाइजरी जारी की है। इस एडवाइजरी यानी परामर्श में लोगों को यह बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह कुछ बेसिक प्रिकॉशंस लेकर इस वायरस से न सिर्फ खुद बचा जा सकता है बल्कि इसे फैलने से भी रोका जा सकता है। साथ ही कोरोना को लेकर जरूरी जानकारी भी दी जा रही है ताकि लोगों के मन में इस बीमारी को लेकर किसी भी तरह का भ्रम ना रहे। बार-बार अच्छी तरह से हैंड वॉश करते रहें। अपने हाथों को साबुन और पानी या फिर अल्कोहल बेस्ड हैंड सैनिटाइजर से अच्छी तरह से और दिन भर में कई बार हाथों को अच्छे से साफ करें। क्यों? हाथों को अच्छी तरह से साफ करना और हैंड हाइजीन का ख्याल रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर आपके हाथों में किसी भी तरह का वायरस होगा तो वो साबुन, पानी या सैनिटाइजर से हाथ साफ करने से मर जाएगा। छींकते या खांसते वक्त मुंह को ढक कर रखें। अगर खांसी या छींक आ रही है तो अपने मुंह और नाक को अच्छी तरह से टिश्यू से ढक कर रखें और फिर उस टिश्यू को तुरंत डस्टबिन में फेंक दें और फिर अपने हाथों को अच्छी तरह से हैंड वॉश कर लें। क्यों? खांसते या छींकते वक्त मुंह और नाक को ढक कर रखना इसलिए जरूरी है ताकि जर्म्स और वायरस को फैलने से रोका जा सके। अगर आप अपने हाथ पर खांसी करेंगे या छींकेंगे तो आप उन चीजों या लोगों को भी संक्रमित कर देंगे जिनके संपर्क में आप आएंगे। लोगों से दूरी बनाकर रखें। पब्लिक प्लेस पर दूसरे लोगों से कम से कम एक मीटर यानी करीब तीन फीट की दूरी पर रहें, खासकर उन लोगों से जिन्हें बुखार हो या फिर खांसी और छींक आ रही हो। क्यों? दूरी बनाना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति सांस से संबंधी किसी बीमारी या CORONAVIRUS से पीड़ित होगा और वो खांसेगा या छींकेगा तो हवा में वो वायरस फैल जाएगा और अगर आप उस व्यक्ति के बेहद करीब खड़े होंगे तो सांस के जरिए वो वायरस आपके अंदर भी आ जाएगा। फीवर, खांसी या सांस लेने में दिक्कत हो रही हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपने चीन या आसपास के इलाकों में ट्रेवल किया है जहां CORONAVIRUS का प्रकोप सबसे ज्यादा फैला हुआ है, या फिर अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ चुके हैं जिसने चीन की यात्रा की है और उसे सांस से जुड़ी बीमारी है, तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। कच्चा या अधपका मांस या एनिमल प्रोडक्ट्स ना खाएं। जानवरों का कच्चा मांस, दूध या जानवरों के ऑर्गन्स को हैंडल करते वक्त पूरी सावधानी और सतर्कता बरतें। साथ ही साथ किसी भी तरह के कच्चे मांस, अधपका मांस या एनिमल प्रोडक्ट्स का सेवन भूल से भी ना करें। जानवरों और पेट्स को छूने के बाद हाइजीन का ध्यान रखें।
अगर आपके घर में कोई पालतू जानवर है तो उन्हें छूने के बाद या जानवरों से जुड़ी चीजें छूने के बाद अपने हाथ को साबुन और पानी से अच्छी तरह से साफ करें। जानवरों को छूने के बाद हैंड वॉश किए बिना अपने आंख, नाक या मुंह को गलती से भी ना छुएं। किसी भी तरह के बीमार जानवर के संपर्क में ना जाएं। आपको बता दें कि कोरोना वायरस इन्फेक्शन की वजह से चीन समेत दुनिया के कई देशों में स्थिति गंभीर होती जा रही है। अकेले चीन में अब तक 500 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और करीब 25,000 से ज्यादा लोग इस वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। भारत में भी कोरोना वायरस ने दस्तक दे दी है। हालांकि अब तक किसी की मौत का मामला यहां सामने नहीं आया है। आप देखते रहिए द भारत खबर।